हेलो फ्रेंट्स स्वागत है आपका आज की न्यूज अपडेट में न्यूज अपडेट स्टार्ट करने से पहले एक बार दिस्क्लेमर हम आपको कोई भी फाइनाइशल अडवाईज नहीं दे रहे हैं क्रिप्टो में इन्वेस्मेंट आपको अपनी अनालिसिस के बाद ही करनी है क्योंकि प्रॉफिट अलाउस आपका अपना होगा और ये मार्केट काफी रिस्की है तो इसको अच्छे से समझे उसके बाद ही अपनी जो मनी है वो इसमें इन्वेस्ट करीए तो चलिए अब चलते हैं अपने न्यूस अपड्रेस की तरफ तो न्यूस में सबसे पहली जो न्यूस हम कवर कर रहे कहीं न कहीं यहां पर यह कहा जा रहा है कि 50,000 का आंगड़ा जो Bitcoin छूने की कोशिश कर रहा है उसमें बहुत सारी resistance उसको मिल रही है और resistance उससे भी मिल रही है कि जो future trades लगी है August month के last तक के लिए यहां September month के last तक के लिए तो वो लगी है 35,000 और 34,000 पर तो इसकी वज़ा से Bitcoin 50,000 का आंगड़ा जल्दी से टच नहीं कर पा रहा है और उसको बहुत resistance फेस करनी पड़ रही है और वो नीचे भी जा सकता है तो इस news की माने तो 50,000 का आंगड़ा easy नहीं है 49,800 के करीब गया था लेकिन महां से जो dump मिला उस dump की correction 48,000 के पास ले आई है और जब ये market फिर से उसके उपर जाने की कोशिश कर रही थी तो हमें वहां पर फिर से bearish mode मिला है और ये market काफी उपर नीचे है वो हो रही है तो इस वज़ा से 50,000 add present थोड़ा सा tough हो रहा है लेकिन अगर बात करें institutional जो investors हैं उनकी वो अभी भी bullish ही है और वो अभी भी अपनी investment जो है वो bitcoin में कर रहे है तो अब आने वाले time पर देखना होगा कि कौन जीतता है bulls या bears अगली news की बात करें इरान ने बोला है कि अब वो सित्मबर से अपना जो mining band उसने लगा रखा है उसको हटाने जा रहा है और सिर्फ जो authorized farm है उनको ही allow करेगा mining के लिए इसी के साथ यहां पर यह भी है कि इरान एक ऐसी country बन गई है जहां पर उन्होंने mining तो allow कर दी है लेकिन mining के साथ-साथ उन्होंने यह भी बोला है कि अगर इरान में कोई भी जो bitcoin या cryptocurrency यूज़ हो रही है वो जिरफ वही होनी चाहिए जो इरान में ही mine रही है इरान से बाहर से आई हुई mining की गई या इरान से बाहर mining की गई cryptocurrency इरान में आप उसको fiat में convert नहीं कर सकते हैं सिर्फ इरान में ही mine की हुई currency को आप इरान में fiat में convert कर सकते हैं और उसको export duty पे करने के लिए use कर सकते हैं अगला यहां पर हम आपके लिए जो cover कर रहे हैं बाइनेंस ने launch pool के उपर नया एक m box mo box जो है gaming platform है उसका token यहां पर yield stake और earn करने के लिए लगाया तो इसको आप multiple तरीकों से earn कर सकते हैं सबसे पहला है m box pool ही तो अगर आपके पास कहीं और से earn किये हुए या purchase किये हुए m box है और आप उसको binance में deposit करके binance के ओपर उसको stake करते हैं तो आपको सबसे ज़ादा staking का APY जो है वो मिलेगा अगर आप m box को ही m box pool के लिए stake कर रहा है तो 76.97 तो approximately 77% APY आपको मिल रहा है तो यह काफी बड़ा amount है यहां पर m box pool के लिए उसके साथ या BUSD और BNB को भी stake कर सकते हैं BUSD सबसे कम पर है 2.9% पर और BNB जो है 2.9% पर और BNB जो है 3.31% APY पर तो यह staking 27 दिनों के लिए है अभी तक जो जब हम news आपके लिए cover कर रहा है तो अभी 27 दिन इसमें बचे हुए हैं तो आप यह सोचें कि 27 दिन के लिए आपके वो token जो भी आप लगाते हैं कि stake हो जाएंगे आप उनके ऊपर trading नहीं कर पाएंगे अगली event की यहां पर बात करें तो वह है चिलीज का ranking है 62 और value है 0.3738 और उसी के साथ साथ engine coin का भी ranking है 72 और value है 1.76 और यह जो दोनों coin है चिलीज और engine इन दोनों का combined event है कि यह दोनों के दोनों bit stamp के ऊपर आज मतलब Monday को यहां पर इनकी जो trading है वो start होने वाली और यह list हो जाएंगे bit stamp exchange के ऊपर तो यह भी एक आप कह सकते हैं इन दोनों ही coins के लिए हो सकता है कि आप already इसमें invest कर चुके हैं और यह जो opportunity है वो कहीं न कहीं हम इसमें delayed हो गए हैं आज ही है event और हम आपके साथ आज ही cover कर रहे हैं तो आप इसके बाद यहां पर इसके regarding जो भी जो price में up down होता है उसको देख सकते हैं अगला event है cardano का ADA का value 2.56 ranking number 3 पर आ चुका है यह और इसका जो event आ रहा है वो है Japanese event यहां पर वो जापान की जो exchange है bitcoin उसके उपर उसकी listing जो है वो होने जा रही है अगर बात करें जापान की तो जापान काफी strong है crypto के उपर और काफी जो market है crypto की जापान के अंदर वो बहुत बड़ी है इसलिए coin base में भी यहां पर अपनी जो launching है वो बहुत ही तरीके के साथ करी है और बहुत ही अच्छे wave में उन्होंने good books में आकर यहां पर अपनी exchange की जो announce है वो करी है exchange उन्होंने अपनी launch करी है यहां पर और जापान में अगर यहां पर इस exchange के उपर list हो रहा है तो ADA को बहुत benefit मिलने वाला है आने वाले time पर हम देख पाएंगे कि जादा user आने से और जादा value इसकी अगला event dog का ranking 456 और value.09967 और अगर event की बात करें तो event है इनका exchange based staking इनकी start होने वाली है Q3 में Q3 आप कह सकते हैं कि by September यह इनकी launch हो जाएगी और उसी के साथ-साथ ledger wallet support इस पे star लगा है कि हो सकता है यह possibly ना भी हो लेकिन exchange based staking जो है वो start हो जाएगी इससे पहले उन्होंने proof of stake के उपर अपना launch किया था यह उन्होंने जुलाइव मन्त में अपनी launching जो थी वो कर दी थी अब exchange based staking जो है वो dog की शुरू हो जाएगी और dog की exchange based staking के लिए वो 3-4 जो exchanges है उनके साथ अपना tie-up कर रहे हैं जिनमें Binance है, Qcoin है तो यह बड़ी coin आ हुए भी है तो इसमें आपको dog की staking की option जो है वो मिल जाएगी अगला event है कावा का अगर ranking की बात करें 110 है value की बात करें तो 8.55 dollar है और event की बात करें तो event है इसका कावा का जो swap का test net जो आने वाला है वो यहां पर यह competition करवाने वाले है और उन्होंने announce किया है कि record number of users जो है उनके साथ register हो चुके हैं कावा swap के test net के लिए और यह 30 अगस्त क स्टार्ट होने वाला है इसको इसकी launching होगी और अगर इनाम की बात करें तो इन्होंने काफी बड़ी amount जो है वो रखी हुई है winners के लिए तो अगर पहले winners की बात करें तो 10,000 USD tier 2 के winner की बात करें तो 2500 USD उनको मिलेंगे पहले जो top tier 1 winner है वो 5 है tier 2 winner है वो 20 है bonus price pool भी उन्हों 200 users के लिए जिनको each को $100 मिलेंगे और बाकी उन्होंने payout रखे हैं 14 दिनों में अपना अलग-अलग values के और इसमें mainnet launch और यहां पर distributed भी होगा जो यह वो सारे के सारे अगले business day के उपर मिल जाएंगे that means कि अगर यह 30 अगस्त को हो रहा है तो एक 30 अगस्त को सभी को अपने रखते हुए अपनी trading कर सकते हैं और अपना profit जो है वो बना सकते हैं तो friends यह थी हमारी आज की news or event update आपके लिए आपको कैसी लगी है में जरूर बताईएगा और उसी के साथ-साथ thumbs up का icon भी press करिएगा साथ-साथ channel को अभी तक subscribe नहीं किया तो वो भी कर ले और bell notification का icon जरू family मिलते रहें तो मिलेंगे अब आप से अगले news update में तब तक के लिए thank you very much